गुजराट टेटन्स की कप्तान हार्दिक पंडिया नेनों काफी जर्चाओं में अपनी बल्ले बाजी गेंद बाजी को लेकर अब फिल्लिंग में भी इन्होंने तना बहतरिन कमाल दिखाया कि वो सभी की निगाहों में आ चुका है आप सभी को बता दें कि राइस्थान वर रोकिट थ्रो मार कर हार्दिक पंडिया ने कप्तान संजु सेमसन को पवेलियन का रास्त दिखाया था आप सभी को बता दें सेमसन 11 गेंदों में सामना क्या था और एक छक्के के मदद से 11 रन ही बना पाए थे गेंदबाजी में हार्दिक ने जेम्श निशम का एहम पर आठ चोके और चार चकों की मदद से 87 रन की तूफानी पारी खेली लेकिन एक रोकिट थ्रो ने सभी का ध्यान खेचा लोकी फर्गूसन की पारी के आठवे ओवर की तीसरी गेंद पर सैमसन ने मिडोफ की दिशा में शॉट खेली कर शॉट लेने की रन लेने की की लेकिन हार्दिक ने गेंद को तेजी से पकड़कर विकेट पर फेग दिया हार्दिक का फ्रो इतना तेज था कि बीच का स्टंफ तूट गया जिसके चलते मैच को कुछ देर के लिए रोक दिया गया जिया दोस्तो जो भी कोई कहता है कि हार्दिक की इंज़री है दिक्क पड़ा तीन ही गेंद बाजी करी तीन चोड़कर ये बाहर चले गए थे मैदान से रेस्ट लेते नजर आये थे लेकिन वो उमीद है जल्दी ठीक होगा लेकिन इस रोकेट थो नहीं मैच में बहुत बड़ी वापसी कराई थी क्योंकि जब संजू सैंसन खेलने के लिए थे तो टीम मुसीवत ने फर्स चुकी थी क्योंकि अश्विन का विकेट गिर चुका था बटलर टिके थे और बटलर और सैंसन के बीच पार्टनर्शिप बिल्ड हो रही थी लेकिन संजू सैंसन से पहले जौस बटलर आउट हो गए थे पार प्ले के आखरी गेंद पर पैसर बना कर खेल ले थे चलता किया एक छक्का लगा पाए संजू सैंसन लेकिन हर्दिक पंडिया का यह रोकेट स्रू सबको अपना दिवाना बना गया नेक्स्ट नैन स्पोर्स क्रिपो